है है यह इन्टेझां हेलो लोलु यू टोड़े विल गोंग इस्ट आर्फ टैन नेम अफ दिस चाप्टर दा स्टोरी ओफ और वाय साइकल ठीक है स्टोरी कहते हैं कहानी को वाय साइकल का मतलब होता है कहानी यह आपका यूपी बोर्ट क्लास इंग्लिज़ का चाप्टा 10 है इससे पहले कि चैप्टर आपकी नहीं देखेंगे तो आप प्लेलिस्स चेक कर लिए वहां आपको सारे चाप्टर मिल जाएंगे इस चाप्टर के फ्रस्ट पार्ट में हम इसकी स्टोरी को डिसकूस करेंगे और इसके second part में हम इसके question answer और activity करेंगे तो आप मेरे साथ वीडियो में बने रहे The bicycle is very popular in India ठीक है, bicycle आप जान चुके हैं, bicycle कहते हैं cycle को जिससे आप भली बात परचित होंगे, आप चलाते भी होंगे ठीक है, तो जो bicycle है वो हमारे देश में ठीक है, इंडिया हमारे देश को बोलते हैं, जो हमारा देश भारत है, यहां पर बहुत ही यह popular है ठीक है, popular का मतलब क्या होता है, popular का मतलब होता है, लोग परिये है ठीक है, जो cycle है, यह हमारे यहां बहुत ही लोग परिये है, यह हमारे यहां बहुत popular है ठीक है तो जब by cycle is very popular in India भारत के अंदर cycle बहुत ही लोग प्रिये है ठीक है old and young old का मतलब होता है वो ही बुजुर्ग और young कहते हैं जवान को ठीक है बुड़े हो या जवान हो या फिर the milkman the hobby horse newspaper boy ठीक है यह चाहें वो दूद बेचने बाला हो मिल्क मैं बोलते हैं दूद बेचने बाले को ठीक है तो जो दूद बेचने बाले होते हैं वो साइकल पर दूद लेकर आते हैं चाहें दूद बेचने बाले हो चाहें फिर वो डाकिया हो, postman कहते हैं, डाकिया को, तीक है, डाकिया हो, या फिर hooker हो, hawker किसको बोलते हैं, hawker कहते हैं, फेरी वालों को, तीक है, जो cycle पर गूम-गूम के चीज़ें बेशते हैं, तो इन सब के नाम आप पहले तो याद कर लिजिए, कि milkman बोलते हैं, दोद पेचने वाले को हॉवी होर्स न्यूज पेपर बाई बोलते हैं न्यूज पेपर बाटने वाले को जो सुबह सुबह सभी की घरों में न्यूज पेपर पहुचाने का काम करते हैं ठीक है पोस्ट मैन बोलते हैं डाकिया को जो की घर में कोरियर चिठियान लेकर आते हैं ठीक है होकर्स कहते हैं फेरी वालों को जो की साइकल पे घूंग घूंग कर चीजें बेचते हैं ठीक है इनके नाम आप याद हो गए होंगे यूज इट फॉर गोइंग फ्रॉम वन प्लेस टू अनोधर ये सभी साइकल का इस्तिमाल करते हैं गोइंग फ्रॉम वन प्लेस टू अनोधर क्या मतलब वह संटेंस का गोइंग मतलब जाने के लिए फ्रॉम से वन प्लेस कहते हैं एक इस्थान से टू अनोधर दूसरी इस्थान पर एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए ये सभी लोग साइकल का इस्तिमाल करते हैं A lot of educated young men used by cycle for environmental concern A lot of, lots of का मतलब होते हैं बहुत सारे A lot of का मतलब है बहुत सारे educated बोलते हैं पढ़े लिखे लोग बहुत सारे जो पढ़े लिखे जवान लोग हैं A lot of educated young men बहुत सारे जो पढ़े लिखे यंग लोग हैं यूज वाई साइकल वो सभी साइकल का इस्तिमाल करते हैं यूज मतलब इस्तिमाल करते हैं किसलिए करते हैं For environmental concern ठीक है Environmental कहते हैं कि परियाबरण को परियाबरण की चिंता से concern कहते हैं चिंतेद होना चिंता से परियाबरण का खयाल लगते हुए वो साइकल का इस्तिमाल करते हैं The first Y-Cycle was built in 1816 by German सबसे पहली साइकल First मतलब पहली Y-Cycle कहते हैं साइकल को सबसे पहली साइकल बनाई थी किसने जर्मन ने बनाई थी जर्मन में यी साइकल बनी थी 1816 में Built का मतलब होता है बनाना सबसे पहली जो साइकल थी वो जर्मन में बनाई गई थी जर्मन में बनी थी अठारा सो सोला में यह देखे यह आपको एक पिच्चर दिख रही है ना साइकल की यह साइकल जर्मन में सबसे पहले बनाई गई थी इट वाज मैड ओफ वूड यह किसकी बनी हुई थी की लकड़ी की बनी हुई थी टवार्ज मैड और मैड का मतलब बनी हुई थी ठीक है किसकी बनी हुई थी बूड की लकड़ी की यह साइकल लकड़ी की बनी हुई थी यह लकड़ी से बनाया गया था दर राइडर सेट औं सेडल एंड रोट इट वाई पुसिंग फीड अगेंस द ग्राउंड ठीक है जो राइडर होते थे जो इसके सवारी करने वाले लोग होते थे वह कैसे कर सवारी करते थे वह उसकी सीट पर बेह्ट थे शैडल का मतलब क्या होता है सैडल ठीक है सैडल का मतलब क्या होता है साइकल की सीट पर ठीक है जो साइकल की सीट होती है उसे बोलते हैं सैडल ठीक है साइकल की सीट को सैडल बोलते हैं राइडर कहते हैं सवारी करने वाले को ठीक है राइडर किसको बोलते हैं सवारी करने वाले को जो से बैठते थे साइ करना होते हैं तो वो चलाते थे सबारी करते थे कैसे करते थे पुसिंग पुसिंग करते हैं धक्के देने को ठीक है पुसिंग फीड फीड करते हैं पैरों को ठीक है अपने पैरों से वो पुस करते थे धक्के देते थे अगेंस तक ग्राउंड ठीक ग्राउंड करते हैं जमीन ठीक है और इंग्लेंड में इसी मसीन को होवी होर्स कहा जाता था ठीक है इंग्लेंड में जो मसीन का नाम था साइकल का नाम क्या था इंग्लेंड में इंगलेंड में सा verses केया होभी होस कहते थे करें altoिह इंगलेंड में ता मसीन वाज काल्ड वुई होस इंगलेंड में से साइकल को वुई होगे के नामसे जाना जाता था जो इस्पोर्ट्समेन थे एक स्कॉर्ट्लेंड के जो रहने बाले थे उनका नाम मैकमिलन था ठीक है इस्कॉर्ट्समेन का क्या मतलब है जो इस्कॉर्ट्लेंड में जो रहते थे ठीक है एक स्कॉर्ट्लेंड में जो रहने बाला एक आदमी था जिसका नाम मैकमिलन था थे जिनका नाम मैक्मिलन था इंप्रूब्ड था होवी होर्स उन्होंने क्या किया था इसी साइकल को जिसका नाम वहां पर जिसे की इंगलेंड में होवी होर्स की नाम से जाना जाता था इसे एक स्कॉर्टेस एक स्कॉर्ट मैं जो थे इन्होंने जिनका नाम मैक्मिलन था इ में और और ऋन्होंने बदलाव किये ती चेंज नेंगी इसी में झो हॉविय होट्ष नाम की साइकट थी ठीक ते मतलब होता है कुछ बदलाव करना कुछ संसोदन करना ठीक पहले से बहतर बनाना ऐसे आप समझ सकते हैं पहले जो cycle थी उससे उन्होंने उस cycle को और अच्छा बनानी थी ठीक है He improved उन्होंने क्या क्या improvement किये थी cycle में क्या क्या बदलाओ किये थे He provided pedals उन्होंने इस cycle को क्या provide किया था प्रोबाइड किये थे इन्होंने इस cycle लगा दिये थे विच वर connected to rear wheel while long roads और यह जो पैडल्स थे वो कैसे पैडल्स थे वो पिछले पहिये से एक लंबी रोड से वो connect थे ठीक है उनको इन्होंने क्या मोहया कराया था क्या provide कराया था इन्होंने पैडल्स प्रोबाइड कराया थी cycle को hobby cycle को ठीक है जो connected थे connected का मतलब होता है जुड़ा होना ठीक है जो कि जुड़े थे किस से जुड़े थे वील बोलते हैं पहिये को rear का मचलब पिछला ठीक है जो कि पिछले पहिये से जुड़े थे by long road एक लंबी छड़ियों से ठीक है यह देखे आप यहां पर cycling देखिए यह wheel है यह जो गोल वाला portion दिख रहा है ना इसको कहते हैं पहिया जिसे wheel बोलते हैं यह क्या है इसका नाम क्या है आप नाम याद रखिए wheel ठीक है यह पूरा portion जिसे मैंने round किया यह wheel है ठीक है और यहां पर यह जो आपको पहिये में दिखाई दे रहे हैं यह rods है यह rods है यह जो आपको पहीये में चड़ियां दिखाई देरी न छड़ी यह देखिए चारा तरफे छड़ी दिखा रहे हैं इनको बोलते हैं रोट्स ठीक है तो इन्होंने क्या किया था लंबी-लंबी लॉंग छड़ियों से लॉंग रोड रोड इनमें फिट कर दिये थे इसके पहीये के सा इस था इन 1861 1861 में A Frenchman Bilt a better machine एक Frenchman थे जिन्होंने इसी cycle को harvest cycle को और भी अच्छा बना दिया था बेटर का मतलब होता है और अच्छा कर देना तो उन्होंने cycle को और भी अच्छा कर दिया था इस machine में और भी बदलाओ किये थे और इसे better बनाया था, सामें यह और जाता है, इम्परूबमेंट किये थे, इट इच काल्ड, और اسे फिर इसे क्या कहा जाता था? इनको जनोंने बदलाओ किये थे, जिनका नामसे कर था, ठीक है इन्हें बउन से करके नाम से जाना जाता था, जो एक फ्रेंच मैंने थे फ्रेंच में रहने वाले थे जिन्हों ने इस साइक्विल को और भी अच्छा कर दिया था ठीक है और बेटर कर दिया थिसमें और जदा बदलाओ कर दिये थी क्योंकि विकॉज का मतलब होता है क्योंकि इट वूड़न विल्स का मतलब क्या है इसमें लकड़ी के पहिये लगे हुए थे तो क्योंकि इसने लकड़ी के पहिये लगे हुए थे गेव इट रफ राइड तो ये क्या करते थे ये ऊबर खावर सवारी देते थे रफ का मतलब ह तो फिर पहिए लेंश्च भता है तो थी जो कि समूथ ना हो वो इसमूदे अच्छे से नहीं चलते थे तो वह उबर खावर तरीके से वह चला करते थे पर जल्दी ही का मतलब क्या होता है जल्दी ही लवर विए जल्दी ही क्या हुआ रवर्स वील आ towards जल्दी ही क्या हुआ रवर्स वील को लगा दिया गया चै gum मतलब रवर्वील इसमेह लगद इए बेड़व कर दिये गए एड मसीन वाज दान काल और ये रवर वील लगने के बाद मसीन को किस नाम से जाना गया मसीन को किस साइकल को किस नाम से जाना गया वाई साइकल के नाम से ठीक है अच्छा रवर वील जब तक नहीं लगे थे तब तक इसे पाई साइकल नहीं कहा जाता था तब तक इसे हमने किस किस नाम से जाना है सा होवी होर्स के नाम से जिसे होवी होर्स कहते थे जरबर भी लगने के बाद ये बाइसाइकल कहलाने लगी टीक है दा मौड़न वाइसाइकल वाज विल्टेन 1879 वाई हैरी लौसन ठीक है जो मौड़न चाहिकल है मौड़न का मतलब क्या होता आधुनिक टाइम की तो जो थे हैरी लोसन जो एक अमेरिकन थे इन्हों ने इसे बनाया था जो आधुनिक युकी साइकल है कब बनाया था इसे 1879 में इन्हों ने बनाया था विल्ट का मतलब है बनाना ठीक है तो आधुनिक युकी साइकल आप जानते हैं जैसे कि आप चलाते हैं यह बच्चा देखो अम्रीका के रहने वाले हैरी लोसन ने 1879 में इस साइकल को बनाया था जो कि जिसे कि आज हम मौडर्न साइकल के नाम से जानते हैं और इस्तेमाल करते हैं इट वाज ड्राइवन वाया चैन कनेक्टे टू रियर वील और इन्होंने क्या इस प्जील के ने रियर वील ये यृवील कहते पिछले पहिये जी कनेक्टी मतलब जोड़τό दिया था चैन को यहां और आप साइकल जाते होंगे तो साइकल में से प्रीके क हैं साइकल को यृद कि दो पशले पहीजे नों एक चैन को जोड दिया था जो वाय साइकल है वो क्या है वो एक companion का काम करती है companion का मतलब क्या होता है companion का मतलब होता है साथी कम् Neighbor का मतलब क्या है साथी ओ है कॉंपन मैंन से इजसे क्ए कोमन मैं के यूए एक साधारन विक्त के लिए यह सदियों से का काम करती आई हैdeas favorite के लिए सदियों से एकसाथी रही है कम् पंपेन का मतलब साथी होता है कामन का मतलब मैंन बोलते हैं आदमी को since age का मतलब यहाँ पे सदियों से तो यह जो cycle है वो साधारन व्यक्त की common आदमी की साधारन व्यक्त की सदियों से साथ ही रही है it does not required fuel और इसे fuel की आवश्यक्ता नहीं है required मतलब होते हैं आवश्यक्ता fuel बोलते हैं इंधन को तो आपको पता है cycle को इंधन की आवश्यक्ता नहीं होती है कि से भी प्रट्रोल डीजल ठीक है इन सब चीजों के आवश्यक्ता cycle को नहीं है it does not require fuel इसे इंधन की आवश्यक्ता नहीं है it is easy to park इसे park करना आसान है park का मतलब क्या होता है हम cycle को कहीं भी खड़ा कर सकते हैं कहीं भी हम इसे park कर सकते हैं कहीं भी खड़ा कर सकते हैं इसी मतलब आसान park का मतलब है कहीं भी हम इसे खड़ा कर सकते हैं it is easy to park इसे खड़ा करना आसान है इसे हम कहीं भी ले जा सकते हैं कहीं भी खड़ा कर सकते हैं it keeps the body of a rider fit और ये चलाने वाले की सरीर को भी fit रखती है, स्वस्त रखती है, सुडूल रखती है, ठीक है, जो लोग cycle चलाते हैं, वो active रहते हैं, स्वस्त रहते हैं, ठीक है, तो ये चलाने वाले की सरीर को भी ये स्वस्त रखने का काम करती है, it keeps the body of rider, fit rider कहते हैं, सभारी करने वाले को दा यूज और बाई साइकल इस आलसो इको फ्रेंडली ठीक है और बाई साइकल का इस्तिमाल जो साइकल है इसका इस्तिमाल परिया बरण की दरस्ट से भी अच्छा है इको फ्रेंडली का मतलब होता है परिया बरण की दरस्ट से भी ये परिया बरण के लिए भी अच्छा है स साइकल करते हैं जब हम साइकल चलाते हैं तो पॉलिशन नहीं होता है ना तो नौइज पॉलिशन होता है नौइज पॉलिशन का मतलब क्या होता है सूर सरावा ठीक है हम साइकल चलाएंगे तो नौइज पॉलिशन भी नहीं होगा और दूसरा जो स्मॉक पॉलिशन होता है ध को अचो बहा दो हमारे ऍचा को हमारे आपको साइकल का बिसकार कि स्टोरी अच्छी लगी होगी अब यहां पर आपको कुछ new word दिये गए हैं जो आपको learn करने हैं इसके अलाबा भी जो story में आई हुए word है उनको भी आप learn करना ठीक है चलिए यहां पर popular का मतलब क्या होता है popular का मतलब होता है लोग प्रिये spelling आप जरूर याद करेंगे spelling नहीं याद करेंगे साइकल से घुम घुम के सामान को बेचते हैं होकर कहते हैं फेरी वाले को wilt का मतलब होता है banana saddle saddle कि सीट को road road का मतलब होता है सवारी करना rear rear का मतलब होता है पिछला rear का मतलब क्या होता है पिछला हम भील के साथ यूज हुआ था rear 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 यहाँ पिछले से है companion companion आप समझ गये है companion साथी को बोलते हैं companion का मतलब क्या होता है साथी c o m p a n i o n spelling आप बोल बोल के लिए learn करेंगे मैं बार बार आपको बताती हूँ और मैं repeat इसलिए करती हूँ ताकि आपको याद हो जाया सारी spelling से ठीके और आपको इसका हिंदी मीनिंग याद हो जाया तो companion मतलब होता है साथी आप एक बार इने notebook में note down कर लेना उसके बाद आप learn करना ताकि आपको याद हो जाया ठीके तो जैसे cycle का इस्तेमाल कर रहे थे cycle में किसी भी तरह का fuel इस्तेमाल नहीं हो रहा था ठीके क्योंकि जो cycle हमारी थी वो fuel free थी वो उसमें किसी भी तरह की fuel की requirement नहीं थी तो ये आपके story वाला person याँ खतम होता है इसके second part में question answer activity हम करेंगे तो आप पहले तो आप story वाला वीडियो देखिएगा और फिर second part इसका देखिएगा question answer और activity के लिए ठीके और आप अगर channel पर नए हैं तो channel को subscribe कर लिजिए और वहाँ पर bell icon की बटन आपको दिखेगी subscribe के पास पर जिससे आप hit कर लिजिएगा ताकि वीडियो जैसे ही पड़े तो आपको उनकी notification मिल जाया करें ठीके thank you all of you thank you for watching